आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप जानते हैं कि वर्तमान में school chalo abhiyan प्रारंभ हो चुका है और ऐसे में शिक्षकों को नामांकन बढ़ाने पर पूरा जोर दिया गया है। दोस्तों, इसी क्रम में न्यूज है जो कि शिक्षकों के सामने परेशानियां आ रही हैं, उस चीज़ को इसमें बताया गया है। नामांकन का कैसे हो पूरा लक्ष्य, जो लक्ष्य मिला है उतने बच्चे ही नहीं, शिक्षक हलकान शिक्षक बता रहे हैं ये परेशानी। दोस्तों, यूपी के शिक्षकों को इस समय नामांकन का लक्ष्य मिला है, जिसकी वजह से अब तक कितने शिक्षकों की सैलरी रुक चुकी है, कितने शिक्षक साहब से डांट खा चुके हैं और कितने लोगों की सैलरी की लिस्ट भी अभी जारी होने वाली है। नामांकन का लक्ष्य पूरा न कर पाने से हो रहे परेशान शिक्षक क्या बता रहे हैं, इनकी परेशानी क्या है, आइए इसे देख लेते हैं। कुछ बिंदुओं के अंतर्गत इसे बताया गया है। कुछ शिक्षक बता रहे हैं कि साहब हमारे छोटे से गांव में तो इतने बच्चे हैं ही नहीं, तो कहां से हो नामांकन। एक शिक्षक ने बताया कि हमने आशा और आंगनबाड़ी से पता किया कि इस ग्राम सभा में कितने बच्चे हर साल पैदा हो रहे हैं, तो जो जवाब मिला वो चौंकाने वाला था। जो डाटा आशा ने बताया उस डाटा से दोगुना शिक्षकों को लक्ष्य मिला हुआ है। कुछ शिक्षकों का कहना है कि प्राइवेट स्कूलों की मान्यता सही ढंग से देखकर मानक के अनुरूप नहीं दी गई है, जिसकी वजह से प्राइवेट स्कूलों की संख्या बढ़ गई है। अभिभावक प्राइवेट स्कूलों में अपने बच्चों का नाम लिखवाने से अपने आप पर गर्व करते हैं। कुछ गांवों के लोग काफ़ी आर्थिक रूप से संपन्न हैं, इसकी वजह से वे अपने बच्चों का नामांकन परिषदीय स्कूलों में नहीं कराते, जिसकी वजह से वहां के शिक्षक भी हलकान हैं। कुछ शिक्षकों का कहना है कि साहब हमारे स्कूल हाईवे के किनारे हैं, अभिभावक दुर्घटना के डर से उस स्कूलों में बच्चों को नहीं भेजते हैं। कुछ शिक्षक बताते हैं कि साहब हमारे ग्राम सभा में जातिवाद ज़्यादा होता है, एक जात के लोग अपने बच्चों को दूसरे जात के क्षेत्र वाले स्कूलों में नहीं भेजते हैं, उन्हें लड़ाई झगड़े का डर रहता है। कुछ शिक्षकों का कहना है कि साहब हमारे स्कूल के कुछ ही दूरी पर कंपोजिट व इंग्लिश स्कूल है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ के अभिभावक बच्चों को उस स्कूल में भेजते हैं, जिसकी वजह से हमारे स्कूलों में नामांकन घट गया है। इस शिक्षक ने उदाहरण देकर कुछ इस तरह समझाया कि सर मान लें कि हमारे ग्राम सभा में इस वर्ष 40 बच्चों ने जन्म लिया, 5 साल बाद उसका नामांकन होगा। उस 40 बच्चों में से जो लोग संपन्न होंगे वो प्राइवेट में भेजेंगे। जैसे मान लीजिए 15 बच्चे प्राइवेट में गए तो 25 बच्चे बच गए। इसमें से जो अभिभावक मुंबई दिल्ली में काम करते हैं वो अपने बच्चों को लेकर वहाँ चले जाएंगे। मान लीजिए इसमें से 5 बच्चे बाहर निकल जाते हैं और वहीं पे अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, तो अब बचे 20 बच्चे। अब इन 20 बच्चों में इसमें से कुछ नानी के यहाँ तो कुछ रिश्ते नाते कहीं इधर उधर चले जाते हैं। तो ऐसे में इस अवस्था में यदि सरकार उस ग्राम सभा में सरकारी स्कूलों को 60 बच्चों के नामांकन का लक्ष्य दे दिया जाए तो क्या पूरा हो जाएगा? अब साहब चाहे सैलरी रोकें या इंक्रीमेंट रोकें या निलंबित कर दें, वहाँ का शिक्षक नामांकन नहीं बढ़ा पाएगा। तो दोस्तों अगर व्यवहारिक रूप में देखें तो कुछ समस्याएं यहाँ पे जरूर आई हैं, लेकिन इन्हीं विद्यालयों में से कुछ विद्यालय ऐसे भी हैं जहाँ रिकॉर्ड नामांकन हुआ है। और ऐसे में दोस्तों बढ़े हुए नामांकन का मेन जरिया ये है कि वहाँ उस विद्यालय का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक है, वहाँ पर्याप्त संख्या में शिक्षक हैं, उसका रंगरोहण अच्छा हुआ है और उसके अलावा दोस्तों जो उसके बगल का स्कूल है वहाँ पे अगर थोड़ा भी उसमें कमी है, कहीं ना कहीं उनके शिक्षकों में कमी है, पढ़ाई का माहौल नहीं है या थोड़ा भी कहीं कमजोरी रह गई है, तो इन विद्यालयों से निकल के उन विद्यालयों में भारी संख्या में बच्चों ने नामांकन कराया है और इस कारण से ये विद्यालय काफ़ी परिपूर्ण हो गए हैं बच्चों से, जबकि उसके बगल का विद्यालय जो है वो पूरी तरह से बच्चों से अब खाली हो रहा है। तो ये विसंगतियाँ कहीं ना कहीं हैं और हर हाल में हर विद्यालय को एक समान रूप देना होगा, तभी जाके हम कहीं ना कहीं बैलेंस बना पाएंगे इस कार्य के लिए। तो दोस्तों ये चुनौती जरूर है, लेकिन शासन का निर्देश है तो हमें लगातार बच्चों के नामांकन के लिए प्रयास करते रहना होगा, इससे हमें पीछे नहीं हटना होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।